Welcome to the SP Tutorials आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे inserting of CSS CSS को कैसे apply किया जाता है उसके बारे में discuss करेंगे CSS को apply करने के लिए तीन तरीका follow किया जाता है There are three ways of inserting CSS जो तीन तरीका है उसमें से first जो तरीका है वो है inline CSS inline CSS जो use किया जाता है उसको हम लोग html element के अंदर use करते हैं जो की एक line पर ही use करते हैं हम लोग उसके बाद आते है internal CSS internal CSS को use किया जाता है html का जो head section है उसके अंदर style नाम का एक tag लिया जाता है उसके अंदर internal CSS को use किया जाता है उसके बाद external CSS external CSS को use किया जाता है HTML document के बाहर में कोई भी अलग से एक सीट लिया जाता है उसको यूज करके हम लोग external CSS को यूज करते हैं अब define करेंगे inline CSS कैसे use होता है inline CSS है inline CSS को हम लोग इसलिए यूज करते हैं ताकि ये change कर सकते हैं कोई भी one specific HTML element को मतलब अगर माल लीजिए कोई भी HTML document में एक element है एक heading tag है heading tag के अंदर अगर उसी specific heading tag को अगर हम लोग style देना चाते हैं तो इसके लिए हम लोग inline CSS का स्तमाल करेंगे उसके लिए हम लोग heading tag के अंदर एक style attribute डालेंगे style attribute लेने के बाद उसका property और value को हम लोग set करेंगे उसके बाद जो heading tag है उसका style change हो जाएगा it is used to apply a unique style for a single element inline CSS हम लोग इसलिए apply करते हैं क्योंकि ये unique style देता है एक single element के उपर अगर कोई भी html document रहता है उसके उपर कोई भी single element को अगर हम लोग formatting करना चाते तो उसके लिए हम लोग inline CSS का स्तमाल करेंगे इसका example क्या है आप लोग यहाँ पर देख पा रहे है जो example है यहाँ पर एक h1 tag लिया गया है h1 tag के अंदर लिखा है देखिए dc से heading dc से heading जो लिखा हुआ है आप लोग यहाँ पर देख पा रहे है यह heading tag के उपर जो style apply किया गया है वो h1 tag के जब starting किया गया है वहाँ पर style tag को लेके यहाँ पर property or value को देखे यहाँ पर style को apply किया गया है जो की html element के अंदर है जो inline css बोला जाता है इसको क्योंकि यह एक ही line के अंदर use किया गया है इसलिए इसको inline css बोलता है तो चलिए example लेके दिखाते है अब यहाँ पर प्लस प्लस को हम लोग यहाँ पर open किये हैं आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर जो body section है body section के अंदर एक paragraph tag मैं यहाँ पर लिया हूँ अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे inline css के स्टमाल करेंगे करने के बाद यहाँ पर देख पा रहे है 250 लिख़ा हूँ यहाँ पर पर क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर जो पी है अधर परिय यह इसमें हम लोग inline css के स्टमाल करके बीक हो ताइल ंसके लिए के लिख师 और हम लोग लिखेंगे स्टाइल उसके बाद equal sign देखे double inverted comma के अंदर हम लोग क्या करेंगे style का जो property है और उसका value है उसका स्तमाल करेंगे देखे मैं यहाँ पर दूँगा color, color मैं यहाँ पर देदेता हूँ green, green देने के बाद मैं यहाँ पर refresh कर देता हूँ इसका color है green हो गया है, इसके लिए मैं यहाँ पर font size set कर देता हूँ, font size मैं यहाँ 50 pixel कर देता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पर refresh कर देता हूँ, आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर font size 50 pixel हो गया है, और इसका color है color green हो गया है, तो आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ जो म email element के अंदर अगर हम लोग कोई भी style apply करेंगे तो उसको बोला जाता है inline css अब हम लोग बात करेंगे internal css के बारे में दखी internal css क्या होता है internet internal जो css होता है उसको हम लोग use करेंगे headset के अंदर पर internal css क्यों use करेंगे हम लोग internal css used to on the whole html document for unique style मतलब internal css को क्यों हम लोग use करेंगे internal css used on the whole html document for unique style internal css को हम लोग इसलिए use करेंगे ताकि हम लोग कोई भी specific content को छोड़के multiple content को या फिर multiple element को लेकर हम लोग style दे सकते हैं पर क्या करना पड़ेगा हम लोग को इसको जो html document हम लोग use करेंगे उसके अंदर ही use करना पड़ेगा कहाँ पर उसकरना पड़ेगा head section के अंदर head section के अंदर हम लोग style tag लेंगे style tag के अंदर हम लोग यह internal css को apply करेंगे internal css defined on the head section इसको use किया जाता है head section के अंदर example देखिए आप लोग यहां पर देख पा रहे है जो inline css को इसको इस्तमाल किया जाता है head section के अंदर मैं देखिए मैं head block है head block के अंदर मैं style tag लिया हूँ style tag को यहां पर start किया हूँ और style को हम लोग apply करेंगे वो style किसके उपर apply होगा उसके लिए हम लोग selector use करेंगे मतलब मैं यहां पर use क्या हूँ h1 h1 का मतलब है यहां पर जो मैं property और value दिया हूँ यह h1 यूज करूंगा वो h1 tag के अंदर क्या होगा style apply हो जाएगा इसका सुविदा यह है कि अगर हम लोग internal css को use करेंगे इसमें क्या होगा माली जी यहां पर h1 tag जहां पर मैं use क्या हूँ इसके अंदर अगर मैं h1 जो selector है इसको कॉमा दे के मैं pv लगा देता हूँ यहां पर जो h1 का मतलब है html document के अंदर जितना भी h1 tag है उसके अपर यह style है apply हो जाएगा पर इसमें problem क्या होगा internal css को use करने के लिए problem कुछ नहीं है पर जो html document का size है वह बहुत lengthy हो जाएगा जिसके card हम लोग internal css को use करते हैं उसके लिए हम लोग external css को use करते हैं उसके बारे में हम लोग बात में बात करेंगे आप देखिए internal css को कैसी use किया जाता है उसके बारे में define करूंगा आप लोग देख पा रहा है यहां पर जो html code है यहां पर h1 tag लिया गया है मतलब एक heading tag लिया गया है अब देखिए heading tag मैं यहां पर लिया हूँ इसको क्या करूंगा मैं इसमे style apply करूंगा internal css के अपनल करके आप देखिया मैं क्या करूंगा hit section तर पर जाऊंगा यहां पर मैं styleこう ले लेता हूँ style tag लेने के बाद मैं करूंगा यहां आप साइज आप साइज आप लिजे 80पिक्षल लेने के बाद मैं यहां पर रिखेस कर देता हुआ आप लोग देख पारेगी आप साइज जो है 80 पिक्षल के आकर में हो गया है अब डेखिये जो internal CSS है इसका use करने का सुभीदा यही है कि मितिक्ति यहां पे h1 एक ही बार लिया हूँ इसको मैं multiple कर लेता हूँ, इसको 20 बार बार 11 00 कर लेता हूँ, इसको देखिये मैं यहां वा्थ बार यूद्ध किया हूँ बहुत बार यूज क्या हूँ, यूज करने के बाद भी मैं यहां पर रिफ्रिस्ट कर देता हूँ, आप लोग देख पा रहा है यहां पर जितना भी h1 tag था, h1 tag के अंदर यह जो style है, style apply हो गया था, पर जो inline css है, inline css पर हम लोग क्या किये थे, inline css पर हम लोग जो use किये थे, specific element के लिए use किये थे, अब देखिए मैं यहां पर एक h1 tag के अंदर मैं एक inline css दे देता हूँ, देखिए मैं यहां पर देता हूँ, color red, करने के बाद देखिए मैं रिफ्रेस कर दिया हूँ, यहां पर देखिए color red हो गया है, तो inline css का स्तमाल हम लोग इसलिए या फिर कोई भी html का specific content या फिर कोई भी specific element को design करने के लिए यह जो inline css है उसका स्तमाल करेंगे, पर माल इसलिए अगर multiple कोई भी element के उपर काम करेंगे तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, internal css का स्तमाल करेंगे, next हम लोग सिखेंगे external css को कैसे use किया जाता है, external css को किसलिए हम लोग use करेंगे, using external css we can change the style of entire website using one suite, external css को इसलिए हम लोग use करेंगे, ताकि एक ही page को use करके हम लोग पूरा website को style change कर पाएंगे, each html page must include a reference of external css sheet using link element, html page के अंदर external sheet को जब हम लोग use करेंगे, हम लोग को एक link element डालना पड़ेगा, यह जो link element है, यह reference करेगा, जो css sheet हम लोग externally use करेगे, उसको reference करेगा, मतलब उसको link करेगा, जो main html page है, वो link करेगा css sheet को, मतलब बाहर में जो css हम लोग style apply करेंगे, वो link रहेगा html page के अंदर, उसके बाद क्या होगा, जो भी external css के अंदर हम लोग style apply करेंगे, वो link होके automatically html कर document के उपर apply हो जाएगा, तो example देखिए, माली जी ये एक html document है, html document पे अगर मैं style apply करना चाहूंगा, तो इसके लिए माली जी मैं आप एक external css file को create किया हूँ, create करने के बाद इसको क्या करना पड़ेगा, ये जो css file है external, जो externally मैं create किया हूँ, जिसका extension होगा, कोई भी आप नाम दे सकते है, उसका extension होगा dot css, उसको आपको क्या करना पड़ेगा, link करना पड़ेगा head section के अंदर, link कीजिए link, जो element है, link element को यूज़ करके html document के अंदर ये css file को link करेंगे, कैसे link करेंगे, example देखिए, head section के अंदर हम लोग क्या करेंगे, एक tag डालेंगे, जो है link tag, इसका relation रहेगा style sheet, type रहेगा text, slash css और hreference, href, मतलब reference जो रहेगा, reference पे आपको path देना पड़ेगा, मतलब ये जो css file है, ये css file कहाँ पे रखा हुआ है, उस path आपको यहाँ पे include करना पड़ेगा, उसके बाद आप external css को use कर पाएंगे, तो चलिए example लेकर देखते है, अब देखिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे external css को apply करूँगा, external css को apply करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे माली जी जो head section है, head section के अंद style sheet, उसके बाद मैं क्या करूँगा, href दोँगा, मत्रब reference, reference क्या रहेगा, reference माली जी मैं यहाँ पे देदेता हूँ, mycssstyle.css, देखिए जो css आप external बनाएंगे, उसका नाम देना पड़ेगा, और उसका extension देना पड़ेगा, .css, माली जी मैं यहाँ पे क्या क्या हूँ, mycss style आपके css file बनाऊँगा, external, उसको apply करूँगा, ठीक है, तो apply मैं पहले यहाँ पे कर दियाओ, link कर दियाओ, अब क्या करूँगा, css file को बनाऊँगा, इसको मैं डबल क्लिक करता हूँ, यहाँ पे देखिया, मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो h1 tag है, इसमें कर देता हूँ color red इसको मैं save करूँगा, save करने के बाद मैं क्या करूँगा, यहां पर जो file name है, देखिए file name जो दिया था html में mycssstyle.css, देने के बाद, आप देखिए मैं यहां पर, मेरा यहां पर क्या है, जो html file है, उसका नाम है stylemy.html, उसी folder के अंदर ही मैं यह css file को मैं क्या करूँगा, इसको save करूँगा, save करने के बाद आप लोग देख पाएंगे, यहां पर मैं save कर दिया हूँ, save करने के बाद आप यहां पर देख पा रहा है, यहां पर यह जो external link है, यहां पर link हो गया है, उसके बाद मैं क्या करूँगा, इसको apply कर दूँगा, apply बॉन में पर तो यहां Churchill कर हुए गाएद आप लोग भी ही आ इसका और को Beneda ढूर पर हो जाएगा और मैं यहां पर प्लीट कनचा अज mail कोशचे श्राइबित रहार फले तो तो200 पिक्सल कर देज़ों कशंची स्वाइब देखिए मा के सकते लिए taken जो size size increase हो गया है, तो यही है HTML और CSS का link, ठीक है, कैसे CSS को linking किया जाता है, उसके बारे में आज मैं discuss किया हूँ, तो अच्छे से पढ़िए कैसे internal CSS, inline CSS, external CSS को use किया जाता है, practice किर जिए, practice करने के बाद बहुत ही असानी से आपको समझ में आज आएगा, बहुत ही असान है कैसे linking किया जाता है, next tutorial में हम लोग CSS का दूसरे topic के बारे में बात करेंगे, तो आज के लिए इसी पितना ही, thank you for watching, have a great day